दोस्तों, कक्षा छः में हमने दयालु शिकारी दयालु शिकारी ये पहला चित्रपाठ पूर्ण किया। अभी आपके सामने दूसरा चित्र है, बातूनी कछुआ। हमारे गुजराती में बोला जाता है लपलपियो काचबो, उसको चंपा भी बोला जाता है। कभी कभार लपलपियो काचबो ऐसा बोला जाता है, जो बोल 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 ही करते हैं, जिसकी जीभ कभी थमती नहीं है। सुबह शाम रात दिन उठते ही बोलना शुरू करते हैं। इसी तरह बहुत बोलना एक बुरी आदत है, इसके कारण बड़ा संकट खड़ा हो सकता है, यहाँ तक कि जान भी जा सकती है। ये कहानी हमें बातूनी न बनने की सीख देते हैं। बहुत भला न बोलना, बहुत भली न चुप, यानी बहुत भी नहीं बोलना चाहिए और चुप भी नहीं रहना चाहिए। जितना ज़रूरी हो इतना ही बोलना चाहिए। ये कहानी से हमें ये पता चलता है। तो दोस्तों, पहले चित्र में दो हंस है, सामने एक कछुआ है। कछुआ हंस को बता रहे हैं कि मुझे आकाश की सैर करनी है, मुझे उड़ना है। जीत पकड़ के बैठा था और हंस ने बोला कि देखो, ये उड़ने का काम आपका नहीं है, फिर भी आप बोलते हैं तो एक लकड़ी ले आओ। लकड़ी ले आने के बाद उसको बाबा पकड़ के रखना, मुंह से बाबा पकड़ के रखना और कुछ भी बोलना नहीं, तभी आप हमारे साथ उड़ पाओगे। लेकिन लकड़ी लाए, कछुआ ने मुंह से पकड़ी, कछुए ने मुंह से पकड़ी और तो हंस उड़ने लगे।
थोड़ी और थोड़े उड़ने के बाद, यानी आकाश में थोड़े उड़ने के बाद कछुआ कुछ बोला। बोलने के बाद वो गिर गया। क्या कहानी है, इसका विस्तृत जानकारी की शुरुआत करते हैं। एक तालाब था। एक तालाब था, तालाब दिख रहा है ना चित्र में? एक तालाब था, उसमें एक कछुआ रहता था। वह बहुत बातूनी था, यानी बोल बोल करता था, बक बक करता था। वही <clears throat> दो हंस भी रहते थे। वही क्या रहते थे? दो हंस रहते थे। वे उसके पीछे अच्छे मित्र बन गए थे। किसके? कछुए के। कछुआ के मित्र कौन बन गया था? हंस। एक साल वहाँ बरसात बहुत कम हुई। एक साल वहाँ बरसात बहुत कम हुई। कहाँ? जहाँ तालाब था वहाँ। तालाब का पानी सूखने लगा। हंसों ने कछुए के साथ दूसरे तालाब पर जाने का निश्चय किया, क्योंकि वो दोस्त है, मित्र है, तो उसको ले जाना चाहिए। इसीलिए कछुए ने, हंसों ने, सॉरी, हंसों ने कछुए से, कछुए के साथ दूसरे तालाब पर जाने का निश्चय किया। वे एक लकड़ी के, लकड़ी ले आए। कौन? तो हंसों। और उसका उसका एक एक सिरा, यानी कि एक एक छेड़ा, लकड़ी का अंत भाग अपनी अपनी चोंच से पकड़ लिया। एक साइड से एक हंस ने पकड़ा, दूसरी साइड से दूसरे ने पकड़ा, पकड़ लिया। बीच का भाग कछुए ने अपने मुंह में पकड़ लिया। हंसों ने कछुए से कहा, हंसों ने कछुए से कहा, भाई तुम रास्ते में बोलना मत। क्यों? क्यों बोला होगा कि बोलना मत? क्योंकि बोलने से जब पकड़ी हुई लकड़ी है वो क्या होगी? छूट जाएगी। बोलोगे तो लकड़ी मुंह से छूट जाएगी और तुम नीचे गिर पड़ोगे। दोनों हंस कछुए को लेकर उड़ने लगे। रास्ते में एक गांव आया। गांव के लोग इस प्रकार कछुए को लेकर उड़ते हुए हंसों को देख देखने के लिए जमा हो गए। लोगों को देखकर कछुए से चुप न रहा गया।
बहुत सारे लोगों को देखा। कछुए को देख, कछुए ने वो देख वो लोगों को भी देखा। उसे चुप ना रहा गया। वो कुछ बोलना चाहता था। बोलने गया। उसने बोलने के लिए अपना मुंह खोला। उसी समय लकड़ी उसके मुंह से छूट गई और वह जमीन पर गिर पड़ा और क्या हो गया? मर गया। तो दोस्तों, यहाँ हमारी दूसरी कहानी क्या होती है? समाप्त होती है। यानी हंस और कछुआ। अभी इसके सामने आप एक पेड़ की डाल है, डाल के ऊपर कौवा बैठा है और नीचे कुंजा है। कुंजा यानी वो मटका, बड़ा मटका जो मट्टी का बना हुआ होता है वो है। कौवे को, कौवा कुछ कंकर लाके वो कुंजे में डाल रहा है। शायद उसको तरस लगी होगी। उसने नीचे कुछ देखा तो शायद पानी होगा। कुंजे में पानी होता है तो पानी नीचे होना चाहिए, इसलिए उसने क्या किया, इधर उधर से कंकर लाए, कंकर कुंजे में डाले, डाला, पानी ऊपर आया, पानी पिया और पानी पीकर उठ गया। ये कहानी हम देखते हैं। आप भी मेरे साथ उसको ध्यान से सुने। आपत्ति आने पर हमें धीरज से काम लेना चाहिए और बुद्धि का उपयोग करना चाहिए। इस चित्रपाठ से, इस चित्रपाठ में बुद्धिमानी से काम लेने वाला कौवा हमें यह सीख देता है। एक कौवा था। एक बार उसे खूब प्यास लगी। उसने इधर उधर पानी की तलाश की, पर उसे कहीं पानी नहीं मिला। क्या था? कौन था? कौवा। एक कौवा था। एक बार उसे खूब प्यास लगी। उसने इधर उधर पानी की तलाश की, पर उसे कहीं पानी नहीं मिला। आखिर उठते उठते आखिर उठते उठते वह एक झोपड़ी के पास पहुंचा। वहां उसे एक घड़ा दिखाई दिया, यानी कि मट्टी का जो घड़ा होता है उसको दिखाई दिया। गुजराती में हम उसको कुंजा बोलते हैं। कुंजे घड़ा दिखाई दिया। घड़े में थोड़ा पानी था। घड़े में थोड़ा पानी था। पानी बहुत नीचे था। पानी कहाँ था? बहुत ही नीचे था। आप देख सकते हो, ये यहाँ देख सकते हो, ये पानी घड़े में थोड़ा पानी था, पानी बहुत नीचे था। कौवे की चोंच पानी तक पहुँच नहीं सकती थी। पानी ऊपर लाने के लिए एक उपाय सोचा। पानी को ऊपर लाने के लिए एक उपाय सोचा। वहाँ आसपास बहुत से कंकड़ पड़े हुए थे। उसने एक एक कंकड़ घड़े में डालना शुरू किया। देखो, ये डालता है ना? हाँ। कंकड़ों के कारण पानी घड़े से, घड़े के मुंह तक आ गया। पानी धीरे धीरे क्या हुआ? ऊपर आया। ऊपर आने से ऊपर आया, आ गया। कौवे ने घड़े का पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई और क्या हुआ? उड़ गया। तो दोस्तों, यही ये दूसरी कहानी क्या होती है? समाप्त होती है। तो इसी तरह कक्षा छः, कहानी एक, बातूनी कछुआ, कहानी दो, बुद्धिमान कौवा और इसके बाद की कहानी आगे के वीडियो में हम देखेंगे। तब तक अतुल याग्निक को इजाज़त दीजिए, रजा दीजिए। फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में। तब तक आपका आज का दिन अच्छा जाए, ऐसी शुभेच्छा। ये कहानी दो बार पढ़ना, उसके सब प्रश्न के उत्तर आपको लिखना है, वो भी आप अपनी कॉपी में लिख देना। अस्तु।